नमस्कार दोस्तों, Success Arrow यूट्यूब चैनल में मैं आर गौड़ व्याख्याता हिंदी आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने देखा था आदिकाल का लौकिक साहित्य, लोक में खूब पढ़ो जज बनो। और पिछली प्रश्नोत्तरी में हमने प्रश्न पूछा था कि शुक्ल ने रूप लोभ की संज्ञा किसे दी है, किस नायक या नायिका के संदर्भ में अथवा किस रचना के संदर्भ में, जिसका सही उत्तर प्राप्त हुआ है हैरी डोबर, गच्छीपुरा, नागौर, राजस्थान से इन्होंने सही उत्तर दिया है। और भी कई लोगों ने प्रयास किया है, उन सभी को धन्यवाद। हरि डोबर जिन्होंने इस प्रश्न का सही उत्तर दिया है। पद्मावत, रतन सेन और पद्मावती के लिए शुक्ल ने ऐसा कहा है। आज के प्रश्न के लिए वीडियो को अंत तक देखें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, बेल आइकन जरूर दबाएं और सही प्रश्न का उत्तर देते हुए साथ ही अपना नगर, कस्बा या पता लिखें। आपका नाम मैं अगले वीडियो में शेयर करूंगा। काफ़ी अच्छा लगेगा अगर कोई सही उत्तर देता है और उसका नाम शेयर किया जाता है। इस बार हम पढ़ रहे हैं आदिकाल का अंतिम वीडियो, आदिकाल में लिखा जाने वाला गद्य साहित्य। ध्यान से देखें और इसकी ट्रिक भी देखें। आदिकाल का गद्य साहित्य, उराव तुझे आदिकाल का गद्य साहित्य सिखाऊं। उराव जो एक राजस्थानी शब्द है, जब किसी को बुलाया जाता है तब उसे कहा जाता है उराव, तुझे आदिकाल का गद्य साहित्य सिखाऊं। इसमें जो आदिकाल शब्द है इसका अर्थ है ये आदिकाल का गद्य साहित्य है। उराव, उ का अर्थ है उक्ति व्यक्ति प्रकरण, रा का अर्थ है राउलवेल और व का अर्थ है वर्ण रत्नाकर। इस तरह से ये तीन रचनाएं हैं। उराव तुझे आदिकाल का गद्य साहित्य सिखाऊं। उ का अर्थ उक्ति व्यक्ति प्रकरण, रा का अर्थ राउलवेल और व का अर्थ है वर्ण रत्नाकर। उक्ति व्यक्ति प्रकरण यह एक व्याकरण ग्रंथ है, गद्य में लिखा है। प्रकरण किसका नहीं बनता दोस्तों? प्रकरण उसका नहीं बनता जो दामों वाला व्यक्ति होता है, जिसके पास खूब सारे दाम होते हैं, धनाढ्य व्यक्ति होता है, ऐसे व्यक्ति का प्रकरण नहीं बनता। निर्धन व्यक्ति का, सामान्य व्यक्ति का प्रकरण झट से बन जाता है, लेकिन दामों वाले व्यक्ति का प्रकरण नहीं बनता। दामोदर शर्मा गोविंद चंद्र के सभा पंडित थे। यह अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचना है।
और काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न जो अक्सर आता है, इसमें बनारस के आसपास के भाषा व संस्कृति पर प्रकाश डाला गया है। यदि प्रश्न पूछ लिया जाए कि उक्ति व्यक्ति प्रकरण में कहाँ की संस्कृति से संबंधित शब्दावली मिलती है तो वो है बनारस के आसपास। तो उक्ति व्यक्ति प्रकरण ये एक व्याकरण ग्रंथ है। दामोदर शर्मा, गोविंद चंद्र के सभा पंडित, अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचना और बनारस के आसपास की भाषा। इसके बाद में है राउलवेल रोडा कवि। द्वितीय श्रेणी हिंदी इसमें ये एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था कि राउलवेल के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन संगत है या असंगत है। उसमें असंगत पूछा था। उसमें एक वाक्य था कि राउलवेल में राउल नामक नायिका का उल्लेख है। राउलवेल प्रथम नक्शिक वर्णन के लिए जाता है। यह प्रथम शिलांकित रचना है। इसमें वेल नामक नायक है। तो ध्यान रखें, राउलवेल में जो राउल शब्द है, राउल जिस जो रोड़ा कवि द्वारा लिखा गया ग्रंथ है, जिसमें राउल नायिका है, लेकिन ये जो वेल शब्द है, वेली कृष्ण रुक्मणी री फुलवारी री बातां, तो ये बातां वेली, ये इस तरह का शब्द है वेल। राउल से संबंधित जो कथा है वो राउलवेल। नायक का इसमें कहीं उल्लेख नहीं है। ये साहित्य का प्रथम चंपू काव्य है। चंपू से तात्पर्य गद्य व पद्य मिश्रित। ध्यान से देखें, मैं इनको बाद में अपन डिटेल से देखते हैं। राउलवेल, सबसे पहले मैं ट्रिक बोल रहा हूँ। राउलवेल गद्य पद्य का मेल, शिलाओं पर खेल, नक्शिक का मेल, बंबई की मेल, सात बोलियों का भेल, सात बोलियों का भेल। अर्थात कौन कौन सी बातें राउलवेल में महत्वपूर्ण है। ये साहित्य का प्रथम चंपू काव्य है। ये प्रथम शिलांकित रचना है। ये शिलाओं पर अंकित रचना है, किसी पुस्तक में किसी कागज पर लिखी हुई नहीं। इसमें प्रथम नक्शिक वर्णन मिलता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्रथम नक्शिक, प्रथम बारह मासा वर्णन, जिस तरह से बीसल देवरासो उसी तरह से प्रथम नक्शिक वर्णन राउलवेल। बंबई के प्रिंस ऑफ वेल्स संग्रहालय में सुरक्षित है। ध्यान दें, यदि प्रश्न पूछ लिया जाए खुमाण रासो कहाँ संकलित है, तो ये कहाँ सुरक्षित है, कहाँ संरक्षित है, तो ये है पूना संग्रहालय में। और रो, राउलवेल जो रोड़ा कविकृत है वो मुंबई के प्रिंस ऑफ वेल्स संग्रहालय में सुरक्षित है।
इसी तरह से इसमें अंतःपुर में रहने वाली विभिन्न प्रदेशों की रानियों का वर्णन मिलता है और इसमें हिंदी की सात बोलियों के शब्द रूप प्राप्त होते हैं, जिसमें राजस्थानी प्रधान है। इस तरह से सात बोलियों का भी भेल है इसमें। राउलवेल सात बोलियों का मेल, गद्य पद्य का मेल, नक्सिक का मेल, प्रिंस आप वेल, शिलाओं पर खेल। नेक्स्ट वर्ण रत्नाकर। वर्ण रत्नाकर ज्योतिरीश्वर ठाकुर। वर्णों की ज्योति कैसी होती है आपको पता है? शुभ होती है। कैसी? शुभ, अर्थात वर्णों की ज्योति शुभ होती है। सु सुनीति कुमार चटर्जी, ब बबुआ मिश्र। सुनीति कुमार चटर्जी और बबुआ मिश्र के संपादन में बंगाल एशियाटिक सोसाइटी से ये प्रकाशित हुआ था। इसकी भाषा मैथिली हिंदी है। वर्ण रत्नाकर शब्दकोश सा प्रतीत होता है, ये हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इसके लिए कहा। वेरी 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 इंपॉर्टेंट मित्रों, ये प्रश्न इतना पूछा जाता है और इसमें इतना कंफ्यूज होता है। कंफ्यूज क्यों होता है पता है आपको? वर्ण रत्नाकर और उक्ति व्यक्ति प्रकरण दोनों में ये कंफ्यूज होता है। तो इस कंफ्यूज को इस तरह से दूर करना है। वर्ण रत्नाकर वर्णों से तैयार होता है गद्य। हिंदी साहित्य की प्रथम गद्य रचना है वर्ण रत्नाकर। तो वर्ण रत्नाकर शब्दकोश सा प्रतीत होता है और वर्णों से ही गद्य तैयार होता है और वर्णों से ही शब्दकोश तैयार होता है। जब भी हम शब्दकोश में किसी शब्द को देखें कि पहले कमल आएगा या पहले चंचल आएगा, तो हम ये देखेंगे कि सबसे पहले क है तो ये नंबर एक पर आएगा और च वर्णमाला में बाद में आता है, इसलिए बाद में आएगा। तो वहाँ सारा खेल वर्णों का है। अतः शब्दकोश सा प्रतीत होता है, यह वाक्य वर्ण रत्नाकर के लिए कहा गया है। संभवतया आप मेरी बात समझ गए होंगे। जब ये वाक्य आता है उस समय जब कंफ्यूज होता है वर्ण रत्नाकर में और उक्ति व्यक्ति प्रकरण में, तो उस समय इस बात को ध्यान रखना है कि वर्णों से शब्दकोश तैयार होता है। अतः हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इसके लिए कहा है। जब शब्दकोश इसे कहा जाता है तो मैथिल का विश्वकोश भी इसे ही कहा जाएगा, तो इसे मैथिल का विश्वकोश भी कहा जाता है। मित्रों, कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जिनको बारी-बारी से मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ। विद्यापति शिव सिंह के दरबारी कवि थे।
तो विद्यापति के अतिरिक्त मैथिली कवि उमापति माने जाते हैं। कीर्तिलता विद्यापति अवहट्ट भाषा में लिखा। निर्विवाद रूप से हिंदी साहित्य का पहला इतिहास लेखक गार्सा दत्तासी है, ये नलिन विलोचन शर्मा ने कहा था। हिंदी में विधेयवादी साहित्य इतिहास के आदि प्रवर्तक वो नलिन विलोचन शर्मा गार्सा दत्तासी को और ग्रियर्सन को मानते हैं, जबकि वास्तव में शुक्ल थे। तो हिंदी में विधेयवादी साहित्य इतिहास के आदि प्रवर्तक शुक्ल नहीं प्रत्युत ग्रियर्सन है, ऐसा नलिन विलोचन शर्मा कहते हैं। माफ कीजिएगा, मैं गार्सा दत्तासी बोल गया। नलिन विलोचन शर्मा ने विधेयवादी साहित्य के आदि प्रवर्तक शुक्ल को नहीं ग्रियर्सन को माना है, जबकि यदि सीधा प्रश्न आ जाता है कि प्रथम विधेयवादी पद्धति में लिखने वाले कौन हैं तो शुक्ल उत्तर होगा। रामनरेश त्रिपाठी कृत कविता कौमुदी में भारतेंदु से पूर्व तक के 89 नवासी कवियों की जीवनी का रचनाओं सहित वर्णन मिलता है। इतिहास के साथ समालोचना और आधुनिक दृष्टिकोण से कवियों का निरूपण हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ में रामचंद्र शुक्ल ने किया है। इसका तात्पर्य यह है, रामचंद्र शुक्ल किसी कवि या लेखक के जीवन काल और रचना काल को उतना महत्व नहीं देते जितना कि उसके मूल्यांकन को। हिंदी साहित्य को अखिल भारतीय साहित्य से संबंध करने का प्रयास हजारी प्रसाद हिंदी साहित्य की भूमिका में करते हैं। हिंदी साहित्य का आदिकाल एक व्याख्यान ग्रंथ है, ये बहुत पूछा जाता है। हिंदी साहित्य का आदिकाल जो हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा लिखा गया है, ये एक व्याख्यान ग्रंथ है। कुमारपाल प्रतिबोध की रचिता सोमप्रभ सूरी है। नल दमयंती कथा की रचना व्यास कवि ने की थी, नरपति व्यास ने। हरि चरित्र की रचयिता लालच दास हैं। हरि लाल, हरि और लाल, हरि चरित्र की रचयिता लालच दास। पद्मिनी चरित्र की रचयिता लालदास हैं, तो पद्मिनी चरित्र की रचयिता लालदास। इस तरह से कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के साथ समाप्त हुआ आज का प्रश्न। आज का प्रश्न है, आधुनिक काल के कौन से साहित्यकार की एक पत्रिका के मुख्य पृष्ठ पर ये उन्होंने ये लिख करके भेजा था, आठ मास बीते जजमान अब तो करो दक्षिणा दान। फिर से सुने, जब उनकी पत्रिका के लिए उन्हें उचित समय पर चंदा नहीं प्राप्त हुआ था, पत्रिका आगे प्रकाशित नहीं हो पा रही थी धन अभाव के कारण। तब उन्होंने ये लिखा, आठ मास बीते जजमान, अब तो करो दक्षिणा दान। ये आधुनिक काल के कौन से कवि अथवा लेखक के द्वारा प्रकाशित या संपादित एक पत्रिका थी जिसके मुख पृष्ठ पर ये लिखा गया था? उस कवि लेखक का नाम अथवा उस पत्रिका का नाम कमेंट बॉक्स में अपने नाम व नगर कस्बे सहित लिख करके भेजें। काफ़ी अच्छा लगेगा आपका नाम शेयर करते समय। Success Arrow यूट्यूब चैनल में आप सभी का पुनः हार्दिक अभिनंदन, आभार। प्रथम श्रेणी व्याख्याता भर्ती परीक्षा के लिए ट्रिकी साहित्य के साथ में आर गौड़, धन्यवाद।